दोस्तों ये है OnePlus TV U series का 55 इंचेस के स्क्रीन के साथ में आता है। मॉडल नंबर है 55U1 और इसका प्राइसिंग है 49,999 रुपीज़। वैसे दोस्तों जब मैंने इस TV का unboxing किया और जब इसे इंस्टॉलेशन किया स्टैंड पर, तो इसका जो डिज़ाइन है खास करके मुझे एक और TV की इसने याद दिला दी, और वो है xiaomi का। अगर आपको याद होगा Mi TV, जो उन्होंने पहला TV india में लॉन्च किया था, तो ये जो Smart TV है OnePlus का, उसने मुझे उस TV की याद दिला दी, क्योंकि ये जो OnePlus का TV है इसका जो डिज़ाइन है ऑलमोस्ट उसी की तरह है, लेकिन काफ़ी अंतर है। अब मी का जो Smart TV है ऑफकोर्स वो स्लिमेस्ट TV है, उतना slim तो ये OnePlus का TV नहीं है, लेकिन अगर बिल्ड की बात करें, जो क्वालिटी है, टफनेस की अगर बात करें, तो OnePlus TV जो है एक तो slim भी है और काफ़ी मजबूत किस्म का लगता है। ये उतना डेलिकेट नहीं है जितना कि Mi TV था। वैसे मी ने वो जो slim TV है अब डिसकंटिन्यू कर दिया है, तो फिलहाल तो मार्केट में उस प्रकार के slim टीवीज़ अवेलेबल नहीं है, लेकिन अब OnePlus की तरफ से ये एक TV आ चुका है जो कि इम्प्रेसिव किस्म का लगता है जब ये ऑन नहीं होता है तब भी। चलिए मैं आपको सबसे पहले तो इसकी unboxing करके बताता हूँ, देखते रहिए। तो ये देखिए इस प्रकार की है बॉक्स पैकिंग, और चलिए मैं इसे खोल देता हूँ। तो बॉक्स के अंदर है ये TV, इसके अलावा यूज़र मैनुअल है, ये android tv है, गूगल असिस्टेंट सपोर्ट करता है, साथ में स्टैंड दिया हुआ है, स्टैंड मेटल के बने हुए हैं, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है और मजबूत किस्म के हैं। और ये बॉक्स भी है जिसमें बहुत ही बढ़िया तरीके से रिमोट को पैक किया हुआ है। ये देखिए इस प्रकार का दिखता है ये रिमोट, OnePlus TV का रिमोट, यूनिक प्रकार का रिमोट है और बहुत ही कम बटन्स के साथ में आता है। कह सकते हैं कि स्मार्ट किस्म का रिमोट है। इसके अलावा ऑडियो वीडियो केबल है, साथ में पावर कॉर्ड भी दिया हुआ है और कुछ स्क्रूज दिया हुआ है। वैसे अगर आप चाहें तो ये जो TV है इसे वॉल माउंट कर सकते हैं या फिर स्टैंड पर भी लगा सकते हैं। मैं इसे फिलहाल स्टैंड पर लगाने वाला हूं। पीछे से जो TV है एकदम अलग प्रकार का लगता है, इनफैक्ट ऑसम फिनिशिंग के साथ में आता है, ऐसा कह सकते हैं। और अगर आप इसे स्टैंड पर रखते हैं तो ये जो TV का बैक है इसे कवर करने की ज़रूरत नहीं है। एक चीज़ आप नोट करेंगे कि बैक साइड पर जो बॉटम भाग है ये थोड़ा सा बल्कि किस्म का है और जो टॉप एरिया है, जो स्क्रीन एरिया है, वो काफ़ी slim है और उसके पीछे ग्लास टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है। और जो बल्कि भाग है वो एक तरह से टोटली सील्ड किया हुआ है। जो पोर्ट्स हैं उसके लिए भी एक स्पेशल कवर दिया हुआ है। इनफैक्ट मैंने जो कवर है इसे निकाल के रखा हुआ है क्योंकि मैं जो पोर्ट्स है इसका उपयोग करने वाला हूँ। और एक और चीज़ आप नोटिस करेंगे कि जो बल्कि भाग है उस पर कैवलर टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है, जैसा आपने स्मार्टफोन्स पे देखा होगा OnePlus के, तो उस प्रकार का जो डिज़ाइन टेक्सचर है वो इस पर दिया हुआ है। काफ़ी इंप्रेसिव है और यूनिक प्रकार का है। TV का जो राइट हैंड साइड है वहाँ पर ही सिर्फ पोर्ट्स दिया हुआ है। तो बैक साइड पर ये पोर्ट्स दिया हुआ है, AV in, optical, ethernet, RJ forty five, H D M I के तीन पोर्ट्स है जिसमें से एक एच डी एम आई आर्क है, यूएसबी 3.0 और यूएसबी 2.0 के पोर्ट्स दिया हुआ है और एंटीना के लिए एक पोर्ट दिया हुआ है। वैसे जो TV का बॉटम है वहाँ पर एक बटन दिया हुआ है, एक स्पेशल बटन है जिसका उपयोग करके आप TV को ऑन कर सकते हैं जस्ट इन केस अगर रिमोट नहीं मिल रहा है तो। तो ये जो TV है इसकी जो बिल्ड और फिनिशिंग है एकदम ऑसम किस्म की है, एक तरह से आर्ट पीस लगता है। ये बेजललेस TV है, 6.9 mm अल्ट्रा slim डिज़ाइन है। आपको high screen to body ratio मिल जाता है, मतलब कि ज़्यादा स्क्रीन एरिया मिल जाता है व्यूइंग के लिए। वैसे 55 इंच का स्क्रीन है, 4K रेजोल्यूशन सपोर्ट करता है। ये एंड्रॉइड 9.0 रन कर रहा है out of the box. Google Assistant, Amazon Alexa support करता है और ऑफ कोर्स क्रोमकास्ट भी सपोर्ट करता है। इस Smart TV पर आप बहुत सारे TV एप्लीकेशंस डाउनलोड कर पाएंगे, जैसे कि netflix है, अमेजॉन प्राइम है, हॉटस्टार है और इस प्रकार के बहुत सारे एप्लीकेशंस। डिस्प्ले की अगर बात करें तो इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। इसमें गामा इंजन technology का उपयोग किया गया है। ये 4K UHD है विथ 93% कलर गैमेट। MEMC भी सपोर्ट करता है, जो बेसिकली मोशन ब्लर को रिड्यूस करता है। खास करके अगर आप कोई ऐसा सीक्वेंस देख रहे हैं जहां पर बहुत ही ज़्यादा मोशन ब्लर है तो आप MEMC को एक्टिवेट कर सकते हैं और ये एक्स्ट्रा फ्रेम्स ऐड करके जो सीन है उसे और भी स्मूथ बना देगा। इसके अलावा noise reduction, colour space mapping, dynamic contrast और सुपर रेजोल्यूशन फीचर्स के साथ में आता है। अभी जो सुपर रेजोल्यूशन फीचर है बेसिकली करता क्या है कि अगर आप कोई ऐसा कंटेंट देख रहे हैं जिसका जो रेजोल्यूशन है कम है, मतलब कि 1080p है, 720p है, तो ये जो सुपर रेजोल्यूशन है ये फीचर रेजोल्यूशन है उसे एनहांस करने वाला है, उसे एनलार्ज करने वाला है और एक तरह से हाई क्वालिटी इमेज क्रिएट करता है। ये डोल्बी विजन भी सपोर्ट करता है। और ऑडियो की अगर बात करें तो ये 30 वॉट आउटपुट वाले स्पीकर के साथ में आता है। इनफैक्ट इसमें 4 यूनिट स्पीकर सिस्टम का उपयोग किया गया है। दो फुल रेंज स्पीकर्स है और दो ट्विटर्स है, जिसके कारण आपको बढ़िया बेस भी सुनाई देगा और जो वोकल्स है वो भी आपको क्लियरली सुनाई देंगे। अभी जो स्पीकर है इनका प्लेसमेंट थोड़ा सा अलग प्रकार का है, इन्हें रोटेट किया हुआ है 90 डिग्रीज रियर साइड पर और ये जो डिज़ाइन है इसके कारण आपको फुल रेंज स्पीकर जैसा आउटपुट मिलता है। ये TV data saver plus feature के साथ में आता है, तो अगर आपको डेटा सेव करना है, आपका जो बैंडविड्थ है लिमिटेड है, तो आप इस फीचर को एक्टिवेट कर सकते हैं। बेसिकली डेटा को सेव करता है। इसमें किड्स मोड भी दिया हुआ है जो खास करके किड्स के लिए बनाया हुआ है। तो जो पेरेंट्स है बेसिकली ये जो किड्स मोड है इसमें बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं और जब कभी किड को TV हैंड ओवर करना है तो इमीडिएटली जो किड मोड है इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। OnePlus कनेक्ट के जरिए आप अप टू 5 डिवाइसेस को OnePlus TV के साथ में कनेक्ट कर पाएंगे वाईफाई के जरिए। इसके अलावा OnePlus कनेक्ट में आपको बहुत सारे अन्य फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि type sync, quick app switch, smart volume control, WiFi sharing, screenshots और ट्रैक पैड कंट्रोल। वैसे तो ये android tv 9 रन कर रहा है, लेकिन इसके ऊपर ऑक्सीजन प्ले OS रन हो रहा है। और इसमें आपको बेसिकली दो टाइप के इंटरफेस मिलते हैं। एक तो जो डिफ़ॉल्ट android tv का इंटरफेस है, अगर आप चाहें तो उसका उपयोग कर सकते हैं, या फिर जो OnePlus का स्पेशल यूआई इंटरफेस है उसका भी आप उपयोग कर सकते हैं, जिसमें आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से जो आपका मनपसंद कंटेंट है वो आप ब्राउज कर पाएंगे। और जो कंटेंट है इसे ऑर्गेनाइज किया हुआ है। इसमें डुअल बैंड वाईफाई है और ये ब्लूटूथ 5.0 technology का उपयोग कर रहा है। पिक्चर क्वालिटी और साउंड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। व्यूइंग एंगल्स भी काफ़ी इंप्रेसिव किस्म के हैं। इनफैक्ट मैं आपको जो साउंड आउटपुट है वो सुना देता हूँ।
That could give you five minutes
Better so they get it. I'm embedded with the power.
of pure power.
I'm embedded with the power.
वैसे 30 वॉट का जो आउटपुट है काफ़ी बढ़िया है, लेकिन अगर आप एक साउंड बार का उपयोग करेंगे तो डेफिनेटली आपको और भी बेहतर साउंड एक्सपीरियंस मिलने वाला है। तो अब सवाल ये आता है कि क्या आपको ये Smart TV खरीदना चाहिए या नहीं। देखिए, इसका प्राइसिंग है forty nine thousand nine hundred and ninety nine rupees और इसमें आपको बढ़िया क्वालिटी का TV मिल रहा है। स्पेसिफिकेशंस भी काफ़ी इंप्रेसिव किस्म का है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी इंप्रेसिव किस्म का है और सबसे ज़्यादा जो इंप्रेसिव चीज़ है वो है इसका डिज़ाइन, लुक्स। मुझे नहीं लगता कि आपको इस प्राइस रेंज में इससे बेहतर दिखने वाला TV आज के तारीख में मार्केट में मिलने वाला है। जहां से आप इसे खरीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।